तो topic है magnetic field B की value निकालनी कहां पर on the axis of solenoid और solenoid की length long नहीं है, it is not a long solenoid तो एक short solenoid है, इसकी लंबाई बस इतनी सी है तो आपको इसके axis पे कहीं पर B बताना है अब क्योंकि एक long नहीं है, अगर ये long होता तो मैं answer देता mu not ni पर ये long नहीं है, तो फिर मेरे को क्या करना पड़ेगा, मैंने एक solenoid लिया इस solenoid का axis लिया, ये solenoid को कैसे किया, ये देखो imagine करो कि ये wires ऐसे आरही है, ऐसे, ये solenoid है, ऐसे, ऐसे जा रही है तो imagine करो कि यहां से current बाहर आ रहा है, ये wire गई और ये अंदर खुस गई तो मैंने यहां की wire चुपा ली, current आया, imagine करो wire के तो अंदर चला गया फिर पीछे से board से फिर current आया और inside चला गया, फिर current आया बाहर, inside चला गया आप अपनी assignment में ये dot, dot, dot कर लो और इधर से cross, cross, cross कर लो ये show कर रहा है, current एंटर कर रहा है, और फिर बाहर चला, यहां से बाहर आ रहा है, inside चला गया अब solenoid, यह रहा मेरा solenoid, तो मेरे को क्या यूज करना है, by itself law तो मैंने क्या किया, length of solenoid मेरे को given नहीं, radius इसका R गिवन है तो मैंने क्या किया, यहां पर मुझे B निकालना है, इसके एक कोने से ये angle क्या बना, बीटा और इसके एक कोने से, इस perpendicular के साथ, ये angle क्या बना, alpha जैसे हम alpha बीटा, एक straight wire के लिए क्या करते थे, एक कोना alpha, एक कोना बीटा अब मैंने क्या किया, इस solenoid का एक चोटा सा portion ले लिया तो wires ये wires घुमरी थी, एक portion consider किया, कितनी दूरी पे, x दूरी पे इस portion ने ये small angle d5 बनाया, और ये जो angle बनाया, यहाँ से यहाँ, ये कितना बनाया, 5 angle बनाया बिल्कुल वैसे feel आ रहा होगा, जैसे finite wire का result किया करते थे तो इसके अंदर क्या करने है आपको, इसकी length dx है अब क्योंकि इसके अंदर क्या घुमरी है, wires, circular wires मालनो, imagine करो, एक circular wire इसमें घूमरी है, उस circular wire के axis पे, x distance पे, अगर मुझे बी निकालना है, तो मैंने आपको axis के उपर बी निकालना सिखाया था, मुनट बाइ 4 pi, 2 pi r square, r square x square 3 by 2 अब इसके अंदर कितने number of turns छुपे हुए है, मालूम नहीं, तो मालू कितने turns है, n number of turns है तो यहाँ पर, n number of turns है, यह n है, तो इसके अंदर, small, हमें क्या चाहिए, small n, small n क्या होता है, number of turns per unit, length तो number of turns per unit length को अगर मैं इसकी length से multiply कर दूँ, तो इसके अंदर छुपे हुए क्या आगे, number of turns तो यह number of turns आ गए, इस number of turns को हम यहाँ put करेंगे थोड़ी देर में, और इस, इसकी geometry use करते हुए tan 5 यहाँ पर tan of phi की value क्या होगी देखो, tan 5 will be equal to what, यह phi है, tan 5 is equal to x divided by r तो यहाँ से tan 5 x by r, x की value आ गई, इसको differentiate किया तो dx और d phi की value आ गई, अब एक काम करते हैं, यह हम b निकाल चुके हैं इस b में इस n को उपर put कर दिया, n into dx यह result आ गया, इस result में x हम निकाल चुके हैं, dx हम निकाल चुके हैं, x और dx की value को put किया, इसे simplify किया, simplify करके हमारे पास यह term आ जाती है और फिर end में limit लगी, alpha से लेके beta, limit लगाते ही, values put करते हैं, यह answer आएगा, आपने derivation नहीं करनी, आपने क्या करना है, सिरफ यह formula नोट करना है बस आपने रिजिस्टर में formula नोट कर लेना है, कि अगर कोई finite solenoid आया, आपको alpha given होगा, beta given होगा, आप simply b का formula, alpha, beta की form में ऐसे निकाल लेंगे हलांकि यह question आने का chance काफी कम रहता है, बहुत ही कम, एक आप question दिखेगा, नहीं दिखेगा, पर फिर भी कर आ जाए, तो मैंने formula बता दिया, अब सोचो, अगर यह solenoid infinite length का है, infinite length का है, तो बोलो alpha, beta क्या put करें, 90, 90, यह यह मैंने put किया, 90, 90, आपका वही result आ गया, जो आप आपका MPR circuit alone ने चार लाइन में कर दिया था, तो समझ में आया यहां तक, ACL की important समझ में आई, कि MPR circuit alone ने क्या किया, जैसे हम उसमें लेते थे, minus alpha से minus plus beta, state wire में क्या लेते हैं, alpha से beta, same है यह, वो vertical था, यह horizontal है, ठीक, अब suppose question यह आजाए, कि मेरे को solenoid के corner पे भी निकालना है यह वे, corner पे, और एक तरफ से solenoid infinite है, तो जहाँ पे infinity है, वहाँ पर angle pi by 2, और जहाँ यहाँ से start है, तो एक angle कितना, 0, तो एक angle 0, एक pi by 2, answer, तो आप ऐसे कई special case निकल के आएंगे, कि जहाँ पर भी देगा, तो by geometry हम alpha, beta निकालते रहेंगे, अपना answer रहता रहेगा, तो आपको idea समझ में आ रहे है, यह formula कैसे काम करेगा?